आप देख रहे हैं कर्तव्य एवं निष्ठा का बयान, साहित्य और संस्कृति का बयान, समता की आवाज़, बयान टीवी।
जय भीम साथियों, मैं साक्षी गौतम और आप देख रहे हैं बयान टीवी। आज के नाथ जी हमारे बीच नहीं रहे, इसलिए उनको मेरा आखिरी बार जय भीम।
गाँव दुआरी की दलित बस्ती और अछूतपन के दर्द को करीब से देखने का अवसर मिला। धानुक चमार और कोरियों की मिली-जुली आबादी का नाम धनुक टोलापुर था। छह सात घर धानुक, तीन चार चमार और एक घर पूसे कोरी का था। सभी के घरों की दीवार पर छप्पर थे। छप्पर थूनी के सहारे टिकाए जाते थे। बरसात का पानी छप्पर से गिराने के लिए औरौती बनाई जाती थी। अम्मा औरौती के नीचे बाल्टी लगा देती थी। छप्पर छूते तो लोग सिमट सिमट कर बैठते। उस समय बप्पा जमींदार के कारिंदा थे। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को गणतंत्र तथा सन उन्नीस सौ बावन से जमींदारी उन्मूलन समाप्त हो गई। पिता कल्लू को करिंदा के पद से हटना पड़ा। उनके साथ लगे रत्तू धानुक, मंगली धानुक और किशोर धानुक को अपनी लाठियाँ दीवार के कोने में खड़ी करनी पड़ी। जैसे कलिंग के धड़लीगिर पर्वत पर सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म ग्रहण कर अस्त्र बुद्ध विहारों में रख दिए थे। गाँव में स्वर्णों का भय समाप्त होने लगा। अंग्रेज भारत छोड़ने लगे। देसी हुकूमत सामंतों के हथों में आ गई थी। जमींदारों का कब्जा लोकसभा और विधानसभाओं में हो चुका था। भूदान आंदोलन ने परती व बंजर भूमि दान करा ली। जमींदारों ने हजारों बीघे भूमि को कोऑपरेटिव फार्म बनाकर कब्जा कर लिया था। अनुसूचित जाति पर स्वर्ण हिंदुओं का अत्याचार बढ़ने लगा। उनकी जमीनें छीनने लगीं। बहन बेटियों की अस्मिता टूटने लगी। हमारे लोग गाँव से शहरों की तरफ पलायन करने लगे। आज़ादी की गुनगुनी धूप में के नाथ जी के जीवन यात्रा शुरू हुई। भारत की आज़ादी और मेरी उम्र एक साथ बढ़ने लगी। सन उन्नीस सौ बावन को स्कूल में दाखिला लिया। कच्ची मिट्टी की दीवार पर फूस का छप्पर और शारदा पंडित की नीम की छड़ी गाँव में से दो मील दूर स्कूल दोस्त का था, पर दूरी थी, जाति की दूरी, स्वर्ण और अवर्ण के बीच की दूरी। अनुसूचित जाति के घर दक्षिण दिशा में होते थे, हिंदुओं के घर शेष दिशा में थे। असंगठित मजदूरों की बस्ती, खेतीहर मजदूर, तिहाड़ी या अनाज पर साल भर काम करने वालों का समूह। गालियाँ देकर अनुसूचित जाति के मजदूरों को आवाज़ देते थे।
अकेले में पाकर अनुसूचित जाति की महिला मजदूरों की इज्जत लूटते। गड़रिया जाति के घरों के पास मिठवा कुआँ था। पूरा गाँव बारी बारी से पानी भरता था। स्वर्ण जातियों का नंबर पहले, फिर पिछड़ी जातियाँ। नंबर देर में आता था। घड़ा बद्री कुम्हार बनाता था। उसके घड़े सभी बस्तियों के पास थे। उसका मिट्टी का घड़ा सेकुलर था। जिसके पास वह घड़ा जाता था, वह जाति का बन जाता था। अछूत छू लेते तो पानी सहित घड़ा फोड़ दिया जाता था, जुर्माना देना पड़ता था। ऐसे उत्पीड़न को के नाथ अधिक दिनों तक सहन नहीं कर सके। अंत में एक दिन के नाथ ने कलम उठा ली। वर्ष 1976 में आंचल नाटक का मंचन हुआ। कानपुर के दैनिक जागरण ने 5 दिसंबर 1976 को दैनिक जागरण में प्रकाशित हुआ। शहर के दूसरे अखबारों में ने भी छापा। इससे के नाथ की पहचान हुई। के नाथ कहते हैं कि मैं दैनिक जागरण में चंद्र प्रकाश गुप्ता शाम को छः बजे आकर टेबल पर बैठकर खबरें लिखते थे। उन्होंने दोसर वेश कॉलेज में पढ़ाया था। उनके माध्यम से कुछ ना कुछ लिखकर विज्ञप्ति दे उन्हें देता था और वे मुझे अपने कानपुर शहर की खबर में छापते। लगातार मेरी खबरें छपने से मैं चर्चा में आने लगा। खबर छपे का दूसरा कारण जिला अधिकारी कानपुर में सर्विस कराना भी था। लोग जिला अधिकारी कार्यालय का होने के नाते धीरे धीरे कानपुर शहर के सभी अखबार मुझे लिखने लगे। शहर की मलिन बस्तियों में जाता, धरना और प्रदर्शन करता, दलित उत्पीड़न की घटनाओं पर निंदा भेजता। सन उन्नीस सौ उनासी में बिक्री कर विभाग में स्थानांतरित होकर गया। वहाँ कृष्ण खन्ना से मुलाकात हुई। वे खत्री गौरव पत्रिका निकालते थे। उन्होंने सुझाव दिया कि तुम भी पत्रिका निकालो। टाइटल मांगा, उद्वारिका मासिक पत्रिका नाम मिला और मार्च 1980 में पहला अंक प्रकाशित हुआ। संपादक एवं प्रकाशक रानीनाथ थीं। चूँकि मैं सरकारी नौकरी में होने के कारण किसी दूसरे पद पर नहीं रह सकता था। उन दिनों कानपुर में आर कमल निर्णायक भीम पत्रिका प्रकाशित करते थे। वे पत्रिका अपने मुकान पर पहुँची। उस पत्रिका में भारत के बड़े बड़े दलित लेखक अपने लेख भेजते थे। कई लेख मेरे निर्णायक भीम ने भी प्रकाशित हुए। इधर बिहार और उत्तर प्रदेश में दलितों की सामूहिक नरसंहार की घटनाएँ रोज बढ़ रही थी। के नाथ कहते हैं कि कानपुर में अखिल जाति अनुसूचित जाति परिषद के बैनर से जुलूस निकलता और विज्ञप्ति लिखकर अखबारों में डालता।
कानपुर के समाचार पत्र प्रमुखता से मुझे छापते। कानपुर में सियासत नाम का हिंदी उर्दू दैनिक अखबार था, जिसमें बड़े बड़े लेख हिंदू सामाजिक व्यवस्था के खिलाफ लिखता था। वो के नाथ को प्रमुखता के साथ कई कई पृष्ठों में छापते थे। यह सिलसिला वर्षों चलता रहा। कानपुर का एक ही साप्ताहिक मार्गदर्शक मेरे लेख प्रकाशित करता था। धन्यवाद।